हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel I S Ansari में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं UP SCHOLARSHIP 2019 के बारे में। लाखों स्टूडेंट अभी तक अपना फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं कर पाए हैं और यहाँ पर जो लास्ट डेट है वो समाप्त हो चुकी है। क्या आपकी डेट यहाँ पर विस्तारित होगी, आगे बढ़ाई जाएगी, इसके संबंध में आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ अभी तक कुल कितने स्टूडेंट ने scholarship FORM को फिल कर दिया है और कुल कितने स्टूडेंट यहाँ पर अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर चुके हैं और इसके साथ साथ कॉलेज से कुल कितने फॉर्म UP SCHOLARSHIP के फॉरवर्ड यानी कि वेरीफाई हो चुके हैं, इसके संदर्भ में आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आप हमारे साथ बनी रहिएगा, यहाँ पर आपको एकदम सही सटीक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, ये UP SCHOLARSHIP की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर सभी जानकारी लगातार आपको प्रोवाइड की जाती है और यहीं से आप अपना फॉर्म वगैरह फिल करते हैं। और जैसे ही आप इस वेबसाइट पर स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आते हैं, यहाँ पर समरी दी हुई है 2019-20 यानी कि करंट सीज़न की। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये यहाँ पर सीज़न आप देख सकते हैं 2019-20 दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन, कुल कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं और उसके साथ साथ फाइनल सबमिटेड, कुल कितने फॉर्म यहाँ पर फाइनल सबमिट किए गए हैं स्टूडेंट के द्वारा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉरवर्डेड बाय इंस्टीट्यूट। उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि कॉलेज यानी कि इंस्टीट्यूट से कुल कितने फॉर्म फॉरवर्ड हुए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यहीं पर देख सकते हैं और इसके आधार पर हम देख पाएंगे कि यहाँ पर कितने स्टूडेंट ने अपने फॉर्म को फाइनली लॉक किया है और कितने फॉर्म कॉलेज से सब फॉरवर्ड हुए हैं। तो जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले post matric other than intermediate के बारे में दिया हुआ है, यानी कि इंटरमीडिएट के बाद जो भी आपके क्लासेस होते हैं like B A, B S C, B com, M A, M S C, M com, जो भी आपके other diploma courses, professional courses जैसे कि B B A, B C A, M C A वगैरह जो भी आपके कोर्सेज होते हैं, उन सभी के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कुल कितने फॉर्म यहाँ पर फिल किए गए हैं स्टूडेंट की तरफ से। दोस्तों, निश्चित रूप से समाज कल्याण विभाग की तरफ से आपकी जो scholarship की अंतिम तिथि है उसे बढ़ाया जाएगा, क्योंकि लाखों स्टूडेंट के जो फॉर्म है वो अभी तक फाइनल सबमिट ही नहीं हो पाए हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर जो टोटल रजिस्ट्रेशन किए गए हैं उसे आप देख सकते हैं बाईस लाख बाईस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस स्टूडेंट्स ने यहाँ पर अपने फॉर्म को फिल किया है। और इसके साथ ही यहाँ पर जो फाइनल सबमिट हुए हैं वो केवल और केवल नौ लाख सैंतालीस हज़ार एक सौ पचास फॉर्म यहाँ पर फाइनल सबमिट हुए हैं। यहाँ पर इतना बड़ा डिफरेंस देखने के लिए मिलता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर बाईस लाख है और यहाँ पर जो केवल फॉर्म सबमिट हुए हैं वो केवल और केवल नौ लाख हैं। तो इस टाइप से आप देख सकते हैं लगभग तेरह लाख का यहाँ पर डिफरेंस है। तो इतना बड़ा डिफरेंस स्टूडेंट के लिए एक बड़ी समस्या उत्पन्न कर सकता है, इतने ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पर वंचित रह जाएंगे।
और इसके साथ ही कॉलेजेस से भी, इंस्टीट्यूट से भी अभी बहुत ही कम संख्या में फॉर्म वेरीफाई या फिर फॉरवर्ड हुए हैं, उसे भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। दो लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ उनसठ फॉर्म ही अभी तक फॉरवर्ड हो चुके हैं। ये यहाँ पर जो स्थिति है, ये यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और यहाँ पर डिप्लोमा कोर्सेज जैसे कोर्सेज के लिए है। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए, ग्यारहवीं क्लास और बारहवीं क्लास के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट मैट्रिक क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। इसमें जो टोटल रजिस्ट्रेशन हुए हैं उसे आप यहाँ पर देख सकते हैं बीस लाख सतासी हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रजिस्ट्रेशन स्टूडेंट ने किए हैं। और इसके साथ ही यहाँ पर जो फाइनल फॉर्म सबमिट हुए हैं उसकी यहाँ पर आप देख सकते हैं संख्या क्या बताई गई है, तेरह लाख इकहत्तर हज़ार पाँच सौ छियानवे। यहाँ पर भी एक बड़ा डिफरेंस देखने के लिए मिलता है, यहाँ पर बीस लाख हैं और यहाँ पर तेरह लाख फॉर्म ही अभी तक फाइनली सबमिट हुए हैं। तो यहाँ पर भी लगभग सात लाख के आसपास स्टूडेंट अभी तक अपना जो फाइनल फॉर्म है वो सबमिट नहीं कर पाए हैं। और अभी कुछ दिनों से आपकी जो वेबसाइट थी वो भी ठीक से नहीं चल पा रही थी, जिस वजह से निश्चित रूप से आपके लिए जो scholarship की फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो बढ़ाई जाना चाहिए, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ पर कोई भी इन्फॉर्मेशन दी जाती है, कोई भी लास्ट डेट बढ़ने के संबंध में न्यूज़ आती है तो आपको हमारे चैनल पर पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। और चलिए आगे यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए कॉलेज से जो फॉर्म फॉरवर्ड किए गए हैं उसकी जानकारी यहाँ पर आपको मिल रही है। देख सकते हैं आप यहाँ पर दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ तिरानवे फॉर्म केवल और केवल यहाँ पर फॉरवर्ड किए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर ये नाइन्थ और टेंथ क्लास की scholarship के बारे में बताया गया, इसी टाइप से आप इसे देख सकते हैं। इसकी जो लास्ट डेट है वो सितंबर में ही समाप्त हो चुकी है, तो यहाँ पर इसके बढ़ने की कोई उम्मीद नहीं है। फिलहाल हम यहाँ पर उम्मीद करते हैं कि आपके जो अंडर ग्रेजुएट कोर्स हैं और इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के कोर्सेज़ की जो scholarship की लास्ट डेट है उसे थोड़ा आगे बढ़ाया जाए, ताकि सभी स्टूडेंट को अपने फॉर्म को फिल करने के लिए पूरा मौका मिल सके और वो अपना जो फॉर्म है वो कॉलेज में ठीक तरह से सबमिट कर सकें। इसके साथ ही यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जिन स्टूडेंट के फॉर्म में कोई मिस्टेक हो गई है, कोई प्रॉब्लम हो गई है, वो अपना फॉर्म निश्चित रूप से फाइनली सबमिट करने के बाद कॉलेज में अवश्य रूप से जमा कर दें, क्योंकि जो स्टूडेंट अपने फॉर्म को सबमिट नहीं करेंगे वो करेक्शन के टाइम अपने फॉर्म में करेक्शन भी नहीं कर पाएंगे। इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है, करेक्शन केवल वही स्टूडेंट कर पाएंगे जिन स्टूडेंट का फॉर्म कॉलेज से फॉरवर्ड हो जाएगा। जो आपने फॉर्म फिल किया है उसमें कोई मिस्टेक है, उसी फॉर्म को आप कॉलेज में सबमिट कर दें। जब कॉलेज में सबमिट करने के बाद आपका जो फॉर्म है कॉलेज से फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, उसके बाद जब करेक्शन की डेट आएगी तब करेक्शन के टाइम आप अपने फॉर्म में जो भी मिस्टेक हुई है उसमें करेक्शन कर सकते हैं, संशोधन कर सकते हैं। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह से जुड़ी और भी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Thank you so much for watching this video.